गाँव की स्पेशल लहसुन और हरी मिर्च वाली चटनी बना रही हूँ आज मैं, जो कि इतनी टेस्टी लगती है ना कि आप एक से दो रोटी ज़्यादा ही खा जाओगे इस चटनी के साथ में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए गरम तवे के ऊपर डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा सरसों का तेल और इसमें डालूँगी लहसुन की कलियाँ और इन्हें मैं हल्का गोल्डन होने तक मिक्स करते हुए भूनूँगी। आप चाहें तो चटनी कच्चे लहसुन से भी बना सकते हैं, कच्चे लहसुन की भी अच्छी बनती है, लेकिन अगर आप हल्का सा भून लेते हैं तो कच्चापन भी निकल जाता है लहसुन का, साथ ही टेस्ट भी अच्छा आता है चटनी का। जैसे ही आपको लगे कि हल्का सा भुन गया है लहसुन, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, बिल्कुल हल्का सा जैसे गोल्डन चकते आ गए हैं लहसुन के ऊपर, तभी हम इसको भूनना बंद कर देंगे, गैस को ऑफ करेंगे और लहसुन को हम पीसने के लिए निकाल लेंगे सिलबट्टे या फिर इस तरह से आपके पास मोटर एंड पेसल हो उसमें आप पीस सकते हैं या फिर मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन असली देसी स्वाद जो गाँव वाला आएगा ना वो सिलबट्टे पे ही आता है चटनी का। सर्दियों के टाइम पे ना इस तरह का हरा लहसुन भी आता है, जैसे हरा प्याज आता है ना ऐसे ही हरा लहसुन आता है। अगर वो भी आप इसमें ऐड कर देंगे तो टेस्ट और अच्छा हो जाएगा और सर्दियों के लिए चटनी बहुत ही फ़ायदेमंद भी रहेगी ये। तो ये मैंने हरा लहसुन भी डाल दिया, मेरे पास था, अगर आपके पास नहीं है तो केवल ये लहसुन की कलियों से ही बना सकते हैं चटनी। हरी मिर्च डालने से पहले ना मैं इन्हें थोड़ा सा कट कर लूँगी चाकू से, जिससे कि इसे पीसने में आसानी रहेगी। आप चाहें तो हरी मिर्च की क्वांटिटी को थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं अगर आपको ज़्यादा तीखा खाना पसंद है। मैंने थोड़ी कम ही हरी मिर्च डाली है इसमें अभी। डालेंगे अब हरा धनिया, जिससे कि चटनी का कलर भी अच्छा आएगा, साथ में खुशबू और टेस्ट अच्छा आएगा चटनी का। वैसे तो ये चटनी केवल हरी मिर्च और लहसुन के साथ में बनाई जाती है, लेकिन मैं इसमें हरा धनिया भी ऐड कर देती हूँ, जिससे कि खुशबू बहुत ही अच्छी आती है चटनी में। अब नमक डाल देंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसे मैं पीसना शुरू करूँगी। अगर आप मिक्सी जार में भी पीस रहे हैं ना तो चटनी को थोड़ा दरदरा ही पीसें, बहुत ज़्यादा बारीक ना करें। दरदरी चटनी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। किस किस को चटनी खाना पसंद है खाने के साथ में और किस किस ने ये हरी मिर्च लहसुन वाली चटनी बनाई है और उनकी फेवरेट है, मुझे ज़रूर बताना। इससे ज़्यादा बारीक अब मैं चटनी को नहीं करूँगी, ऐसी ही दरदरी चटनी रखूँगी और लास्ट में मैं इसमें कुछ बूंदें डाल दूँगी नींबू के रस की, इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा। साथ ही जैसे हरी मिर्च का बहुत ज़्यादा तीखापन रहता है ना, वो भी बैलेंस हो जाता है, हल्की सी कम तीखी हो जाती है चटनी। नींबू के रस को चटनी में अच्छे से मिला दूँगी मैं और तैयार हो गई हमारी बहुत ही टेस्टी हरा धनिया, हरी मिर्च और लहसुन वाली चटनी। बहुत ही टेस्टी लगती है। आपने एक बार बना ली ना तो आप बार-बार बनाने वाले हो, हमेशा ही बनाकर रखोगे घर पर, क्योंकि ये खाने के स्वाद को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देती है। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। आपको ये चटनी की रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय.